दमोह की, जहां हिंदू बच्चियों को हिजाब पहनाने वाले दमोह के गंगा जमुना स्कूल की एक और करतूत का खुलासा हुआ है। हिंदू बच्चों से स्कूल में नमाज पढ़ाई जाती थी। नमाज से अगर बच्चे इनकार कर दें तो उनसे बेरहमी से मारपीट भी होती थी। इसका खुलासा इसी स्कूल में पढ़ने वाली बच्ची ने किया है। स्कूल की छात्रा ने बताया है कि स्कूल में इस्लामिक शिक्षा दी जाती थी। बच्चों पर परिजनों से धार्मिक शिक्षा की बात ना बताने का दबाव भी बनाया जाता था। साथ ही इन बच्चियों का कहना है कि हिंदू बच्चियों के लिए भी हिजाब यहां पर अनिवार्य था और तिलक कलावा जैसे हिंदू प्रतीक अगर पहनकर आ गए तो उसके बाद इन्हें सजा दी जाती थी, इन्हें मारपीट की जाती थी। ये सब यहाँ पर प्रतिबंधित था। दमोह के गंगा जमुना स्कूल में टॉपर छात्राओं में शामिल हिंदू लड़कियों को हिजाब में दिखाया गया था और इसी से संबंधित एक पोस्टर सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ। इन टॉपर्स में कुछ हिंदू समुदाय की बच्चियां भी थी जिन्होंने हिजाब पहना था। चलिए ज्यादा बातचीत हम करेंगे, सीधे रुख करते संवाददाता मनीष सोनी का, हमारे साथ इस वक्त लाइव जुड़े हुए हैं। मनीष, स्कूल की मान्यता रद्द कर दी गई है, लेकिन इस मामले में एक के बाद एक कई बड़े खुलासे हो रहे हैं।
ही में एक बयान आया है। दमोह जिले के जो बाल संरक्षण अधिकार आयोग के सदस्य हैं दीपक तिवारी, उनका बयान आया है। उन्होंने बताया कि किस तरह से स्कूल में धर्म परिवर्तन का मामला सामने आया। उन्होंने कुछ शिक्षकों का नाम भी बताया है जो पहले किसी और धर्म की थी और बाद में कोई किसी और मुस्लिम धर्म की हो गई है। इसके अलावा उन्होंने यही बताया कि कुछ छात्रों से उन्होंने बातचीत की है जिसमें इस बात का खुलासा हुआ है कि वहां पर दीनी शिक्षा दी जाती थी। कुछ शिक्षकों के ऐसे भी दस्तावेज मिले हैं जो कि उनके सब्जेक्ट से अलग है, जो कि दीनी शिक्षा से जुड़े हुए हैं। यही वजह है कि दीपक तिवारी का कहना यह है कि इस पूरे मामले में जांच चल रही है। राज्य बाल संरक्षण आयोग की टीम दमोह आई थी और उनके द्वारा ये दस्तावेज लिए गए हैं, उनकी जांच पड़ताल की जा रही है। यहाँ पर जो स्थानीय लोग हैं उनसे पूछताछ की जा रही है। कुछ छात्र छात्राओं से भी उन्होंने पूछताछ की है उनके घर में जाकर, जिसके आधार पर उन्होंने इस बयान को दिया है और बताया कि कुछ इस तरह के मामले शाला में देखने को मिले हैं।
जी बहुत शुक्रिया आपका मनीष जानकारी के लिए। लेकिन देखिए, स्कूल की मान्यता रद्द कर दी गई है और ये विवाद शुरू हुआ था जब बच्चियों को, हिंदू बच्चियों को हिजाब में दिखाया गया था एक पोस्टर में। लेकिन उसके बाद जब जांच की गई तो अब यहाँ पर चौंकाने वाले और हैरान कर देने वाले खुलासे हो रहे हैं कि इस स्कूल में इस्लामिक शिक्षा दी जाती थी, हिंदू बच्चियों को नमाज पढ़ने के लिए मजबूर किया जाता था और ऐसा अगर नहीं किया तो फिर उसके बाद उन्हें सजा भी दी जाती थी। हालांकि इस मामले में जांच अभी भी जारी है जिसमें और खुलासे हो सकते हैं।